दोस्तों, plastic हमारी आज की मॉडर्न लाइफस्टाइल की सबसे ज़रूरी कमोडिटी के साथ साथ सबसे बड़ी समस्या भी बन गया है। लेकिन plastic के साथ परेशानी ये है कि आप इसे ख़त्म नहीं कर सकते, फिर चाहे वो किसी भी रूप में रहे। अगर आप एक पॉलीथीन को ही देखें तो उसे वापस मिट्टी में मिलने में लगभग छह सौ साल का समय लग जाता है, जबकि plastic का इस्तेमाल होना ही आज से सत्तर साल पहले शुरू हुआ था। यानी जो पहला plastic प्रोडक्ट हमने बनाया था वो आज भी धरती पर किसी न किसी रूप में मौजूद है और धरती के पोल्यूशन में एक बड़ा रोल अदा कर रहा है। कुछ लोग plastic को कूड़े के साथ जलाने की कोशिश करते हैं, जिसके बाद ये खतरनाक गैस में बदलकर हमारे वायुमंडल में ही घूमता रहता है। लेकिन plastic तो इस्तेमाल करना है और plastic को रिसाइकिल करने के लिए बहुत से तरीके सुझाए जाते हैं। लेकिन कुछ साल पहले वैज्ञानिक ने अपना फोकस बदला और plastic को सड़कें बनाने और कपड़े बनाने के काम में इस्तेमाल करने लगे। आज हम जिस टेक्नोलॉजी की बात करने वाले हैं वो इसे एक कदम और आगे ले गई है और अब plastic से ही हम जेट इंजन के लिए fuel बनाने का काम कर रहे हैं। क्या है ये पूरा मामला, कैसे इन्होंने ये असंभव सा दिखता हुआ काम कर दिखाया, जानेंगे हम सभी आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। plastic और एनवायरनमेंट से जुड़ी खबरों पर ज्यादातर हमारे आसपास के लोगों के पास कोई राय या गेम प्लान नहीं होता। उन्हें लगता है ये समस्या तो है, लेकिन इससे हमें कोई मतलब नहीं। इसी वजह से हम देखते हैं कि हमारे देश में इसे कोई गंभीरता से नहीं लेता। डॉक्टर हैनवू की इस रिसर्च के बारे में जानने से पहले आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर ये रिसर्च इतनी ज़रूरी क्यों है। क्या आप जानते हैं कि उन्नीस सौ पचास से अब तक के सत्तर सालों में इंसान ने आठ हज़ार करोड़ टन से ज़्यादा plastic waste प्रोड्यूस किया है और इसी में से हर साल सत्तर लाख टन plastic हमारे महासागरों के अंदर प्रवेश कर जाता है। एक स्टडी की माने तो आने वाले सालों में महासागरों में समुद्री जीवों से ज्यादा plastic पाया जाएगा, जो कि बेहद चिंताजनक और खतरनाक बात है। अगर आपने नॉर्थ पैसिफिक गायर के बारे में नहीं सुना है तो जान लीजिए कि ये समुद्र का ही एक इलाका है और अकेले सिर्फ इस जगह पर ही एक लाख करोड़ plastic के पीसेस पड़े हैं, जो सभी के सभी कुछ एशियाई देशों में से आए हैं। इसके अलावा अब तो plastic आपके खाने में भी घुस आया है। प्रमाणित रिसर्च ने ये बात साबित की है, हर इंसान एक साल में इतना plastic खा लेता है कि उससे एक नया ए टी एम कार्ड बनाया जा सके। plastic की बोतलों से पानी पीने से लेकर समुद्र से निकले नमक तक, plastic आपके शरीर में कई तरीकों से घुस सकता है। अगर आप मछली खाते हैं तो समुद्र में plastic ज्यादा होने की वजह से उनके शरीर में भी plastic चले जाते हैं या जमना शुरू हो जाते हैं, जिससे आप फिर plastic की जकड़ में आ सकते हैं। ऐसी कई तस्वीरें आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगी जिसमें मछलियों के पेट से plastic की पन्नियां मिली हैं, जिन्हें उन्होंने गलती से निगल लिया था। भारत में भी गाय जैसे कई चरने वाले पशुओं के पेट से plastic मिल जाता है, जो उनके दूध पर बुरा असर डालता है। plastic इसके अलावा आपकी शराब में भी घुस गया है और कई बियर के सैंपल्स में plastic की काफी बड़ी मात्रा मिली है। इसमें कंपनी का कोई दोष नहीं, केवल हमारे ढीलेपन का है। हानवू ली और उनकी टीम इसी तरह के खतरों को कम करने के लिए नए नए रास्ते खोजकर इस समस्या से निपटने की कोशिश कर रही है। plastic को अमूमन डीकम्पोज होने में सैकड़ों साल लग जाते हैं, इसीलिए ली ने एक नया तरीका निकाला और उन्होंने plastic से fuel बनाने की शुरुआत की। जेट fuel का सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट हाइड्रोजन होता है, इसीलिए ली की एक टीम ने plastic को एक्टिवेटेड कार्बन के साथ मिक्स करना शुरू किया। एक्टिवेटेड कार्बन का काम इस रिएक्शन को तेज करके ज्यादा से ज्यादा plastic को मॉलिक्यूलर लेवल पर तोड़ने का होता है। इस प्रक्रिया के दौरान एक्टिवेटेड कार्बन और plastic को ऑक्सीजन से दूर एक सील्ड कंटेनर में रखा जाता है और पाँच सौ इकहत्तर डिग्री सेल्सियस के तापमान पर छोड़ दिया जाता है। धीरे धीरे ये सारा मिक्सचर एक नए लिक्विड मिक्सचर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। इस नए मिक्सचर में पिचासी परसेंट जेट fuel के साथ साथ पंद्रह परसेंट डीजल भी बनता है, जिसे बाद में अलग किया जा सकता है। न सिर्फ इस प्रक्रिया से आप हंड्रेड परसेंट plastic का सही इस्तेमाल कर पाते हैं, पर इस पूरी प्रक्रिया के दौरान उसमें से निकलती हुई गैसेस को भी आप एक fuel के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ली को पूरा यकीन है कि जैसे जैसे इस तरीके को लैब से बाहर निकालकर बड़े स्तर पर इस्तेमाल में लिया जाएगा, दुनिया की बहुत सी परेशानियां खत्म हो सकती हैं। ली कहते हैं, plastic को ठिकाने लगाना और fuel बनाना एक तीर से दो निशाने लगाने जैसा है। और ये प्रक्रिया अगर छोटे छोटे किसानों और फैक्ट्रियों के पास भी आ जाए तो वो भी इसे खुशी से अपना लेंगे, क्योंकि उन्हें अपनी जेब से इसके लिए काफी कम पैसा खर्च करना पड़ेगा और रिटर्न के तौर पर हमेशा उनके पास fuel रहेगा। ये तरीका अगर सरकारें अपना लें तो मिडल ईस्ट पर से कच्चे तेल की निर्भरता भी खत्म की जा सकती है। अभी इस प्रोजेक्ट पर ली और काम करना चाह रहे हैं और वो देख रहे हैं कि और किस तरह के प्रोडक्ट वो केवल इस एक प्रक्रिया से निकाल सकते हैं। ली जैसे कई लोग अब plastic को लगातार रिसाइकल करते रहने के पीछे नए नए इनोवेशन लेकर आए हैं। कई ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जो आज के समय में अपने जूते, जीन्स या फिर टी शर्ट को plastic से ही बनाने में लगी हुई हैं। काफी सारा इलेक्ट्रॉनिक्स में इस्तेमाल होने वाला plastic भी रिसाइकल किया जा रहा है। हाल के सालों में सबसे अच्छी खबर जो हमारे पर्यावरण के लिए आई है वो यही है कि हमारे द्वारा आज पैदा किया गया चालीस परसेंट plastic हम लोग रिसाइकिल कर देते हैं। नॉर्थ पैसिफिक गायर को भी लगातार साफ करने की कोशिश कई वॉलंटियरिंग टीम्स करती रहती हैं। सी बिन्स नाम का एक आविष्कार भी अभी बहुत प्रचलित हो रहा है। ये एक ऐसा डस्टबिन है जिसे पानी में डाल दिया जाए तो इसके पंप्स की मदद से ये plastic को खुद में कैद कर लेता है और हर दिन करीब चार किलो या साल में कहें तो एक पॉइंट चार टन plastic ये खुद में कैद कर रहा है। छब्बीस देशों में लगाए गए ये चार सौ पचास सी बिन्स इसी तरह से काम कर रहे हैं। दुनिया में इस वक्त अगर plastic का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर देश देखा जाए तो वो चीन है। चीन का हर साल का plastic waste लगभग अस्सी टन है। इसके बाद दूसरे नंबर पर इंडोनेशिया है, लेकिन उसका plastic waste चीन के आधे से भी कम है। चीन ने उन्नीस सौ अस्सी के बाद तेजी से ग्रोथ के मामले में छलांग लगाई है और जितनी तरक्की अमेरिका ने बीसवीं सदी के सौ सालों में भी नहीं की थी, उतनी तरक्की उन्होंने केवल चालीस सालों में कर ली है। लेकिन इसी तरक्की के कारण आज वो दुनिया में plastic का जहर भी फैलाया जा रहा है। plastic और प्रदूषण के कारण चीन के कई शहर लगातार इस लिस्ट में नंबर एक या नंबर दो पर रहते हैं, लेकिन चीनी सरकार ने कभी भी दुनिया से इसके लिए माफी नहीं मांगी। चीन से बाकी देशों के नफरत करने की एक वजह ये भी है कि बाकी देशों की सरकारें जहां एक दूसरे से बात करते हुए इस पर्यावरण के खतरे पर एक दूसरे को चेतावनी देकर सावधान करती रहती हैं, वहीं चीन की सरकार किसी भी देश से पहले अपने आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए ही कदम उठाती है। भारत के लिए भी इसमें सीख है कि क्या हमें दुनिया भर की परवाह किए बिना इस तरह से plastic के साथ ग्रो करना है या उसके बिना। आपको इस बारे में क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।